Next is max and min. जैसे नाम से पता चल रहा है ये मैक्सिमम नंबर बताएगा और मिन मिनिमम बताएगा। अब देखिए मैक्स के अंदर क्या पास हो सकता है, मैं एक का एग्जांपल लूंगा, दूसरा भी उसी तरीके से वर्क करेगा, बस वो मैक्सिमम के लिए और मिन मिनिमम के लिए है। तो फिलहाल मैं मैक्स का एग्जांपल ले रहा हूं। मैक्स में मैंने नंबर इस तरीके से मेंशन कर दिए, तो ये क्या बताएगा, इसमें से जो मैक्सिमम नंबर है वो बता देगा। अगर इस तरीके से पास ना करूं, मैंने यहां पर लिस्ट दे दी, तो मैं क्या कर सकता हूं, यहां पर लिस्ट भी पास कर सकता हूं। तो इस लिस्ट में से एक एक एलिमेंट निकाल करके ये कंपेयर करेगा और बता देगा इसमें से कौन सा मैक्सिमम नंबर है। अब देखिए मेरे पास जो लिस्ट है, लिस्ट किसी भी टाइप की हो सकती है। मान लीजिए मेरे पास स्ट्रिंग की लिस्ट है। अब, अब ये किस तरीके से कंपेयर करेगा, अब देखिए ये अल्फाबेटिकली ऑर्डर में इसे पिक करेगा, राइट। यानी इनमें से कौन सा अल्फाबेट पहले आना चाहिए, कौन सा बाद में आना चाहिए, जिसके एस्काई कोड ज्यादा होगा उसे पहले पिक कर लेगा। पहले फर्स्ट कैरेक्टर को कंपेयर करेगा, उसके बाद सेकंड को करेगा, उसके बाद थर्ड को कंपेयर करेगा। जिस तरीके से स्ट्रिंग कंपेयर होती है उस तरीके से अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ये कंपेयर करके रिटर्न करके देगा। अब बताइए मैंने ये लिस्ट दे रखी है, अगर मैंने मैक्स फाइंड आउट किया तो क्या देगा बताइए, इसका आउटपुट आएगा ये। ये तो थी स्ट्रिंग की लिस्ट। तो अगर स्ट्रिंग की लिस्ट को मुझे लेंथ के अकॉर्डिंग सॉर्ट करना हो, मुझे ये करना है कि भाई जिसकी लेंथ बड़ी है उसे मैक्सिमम कंसीडर किया जाए, जिसकी लेंथ छोटी है उसे छोटा कंसीडर किया जाए। तो मैं कैसे पता लगा सकता हूं कि इसमें से मैक्सिमम कौन सा है, मैक्सिमम मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। तो कैसे पता लगाएंगे, तो उसके लिए मैक्स फंक्शन के साथ आप एक आर्गुमेंट, कीवर्ड आर्गुमेंट और पास करेंगे। यहां पे लिखेंगे की इक्वल टू फंक्शन का नाम जिसके बेस पर आप इन एलिमेंट को कंपेयर करेंगे। जैसे मैं लेंथ के बेस पर कंपेयर करना चाहता हूं तो मैं यहां पे लिखूंगा लेन। ध्यान रहे जब आप फंक्शन का नाम लिखते हैं तो राउंड ब्रैकेट यहां पर नहीं लिखेंगे, सिर्फ फंक्शन का नाम लिखेंगे। अब क्या होगा, कंपैरिजन करने के लिए हर एक एलिमेंट के लिए ये, ये वाला फंक्शन कॉल करेगा, इसके बेस पर देखेगा कि कौन सा मैक्सिमम है कौन सा मिनिमम है। अगर मैंने ऐसे लिख दिया तो बताइए क्या आउटपुट आएगा, बिल्कुल। अब क्योंकि लेंथ में मैक्सिमम ये है तो आउटपुट देगा ये। यहां पर आपने अभी इनबिल्ट फंक्शन यूज किया लेन, आप अपना डिफाइन किया हुआ कोई फंक्शन भी यूज कर सकते हैं, आप यहां पर लैम्डा एक्सप्रेशन भी यूज कर सकते हैं।
चलिए एक प्रैक्टिकल करके देखते हैं। इस प्रैक्टिकल के अंदर मैंने क्या किया, एक बुक्स नाम से लिस्ट बनाई और इस लिस्ट के अंदर मैंने क्या किया, ये dictionary के कुछ एलिमेंट्स ऐड कर दिए।
और इसमें मेरे पास one two three four four dictionaries हैं। ऐसे ही आपके पास इससे ज़्यादा भी हो सकती थी, यानी ये लिस्ट ऑफ dictionary है। और एक dictionary एक बुक को रिप्रेजेंट कर रही है। इसमें बुक का आईडी है, नेम है और उसका प्राइस है। ऐसे मेरे पास चार बुक का डाटा यहाँ पर स्टोर है। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं इसमें से वो बुक डिस्प्ले कराना चाहता हूँ जिसका मैक्सिमम प्राइस है। तो अब मैं मैक्स को किस तरीके से यूज़ कर सकता हूँ? तो अगर मैंने नॉर्मल यूज़ किया मैक्स और यहाँ पर पास कर दिया बुक्स, राइट, तो क्या ये प्रिंट करेगा मैक्सिमम बुक का डाटा? देख लेते हैं एक बार। चलिए इसे रन करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये एरर दे रहा है, type error greater than not supported between instance of dict and dict, यानी ये dictionary और dictionary इन दोनों एलिमेंट को कंपेयर नहीं कर पा रहा है, क्योंकि इसे पता नहीं है कि किस बेस पर मैं इन दोनों ऑब्जेक्ट को कंपेयर करूं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मैक्स के साथ में एक क्राइटेरिया और पास करना पड़ेगा कि किसके बेस पर वो कंपेयर करे। यहाँ पे कोई फंक्शन भी हो सकता है, यहाँ पे कोई लैम्डा एक्सप्रेशन भी हो सकता है। तो मैं इस फंक्शन को मॉडिफाई करता हूँ। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक फंक्शन बनाता हूँ क्राइटेरिया। देखिए यहाँ पर मैंने एक क्राइटेरिया फंक्शन बनाया और इस फंक्शन को मैंने एज ए की यहाँ पर पास कर दिया। इसका मतलब ये होगा कि मैक्सिमम फंक्शन जो है इन बुक्स में से, इस लिस्ट में से एक एक एलिमेंट उठाएगा, यानी पूरी की पूरी dictionary इसका एलिमेंट है, यानी पूरी की पूरी dictionary उठाएगा और यहाँ पर पास कर देगा इस फंक्शन के अंदर। इस फंक्शन से जो वैल्यू रिटर्न होकर के आएगी उसके बेस पर अब ये अरेंज करेगा, जैसा हमने लैन में देखा था स्ट्रिंग को कंपेयर करते वक्त। बस फर्क ये है यहाँ पर हमने अपना डिफाइन किया हुआ फंक्शन इसे बताया है। तो देखिए इस क्राइटेरिया में क्या पास होगा, इस क्राइटेरिया में पास होगा ये dictionary, यानी डी में जाएगी ये dictionary और रिटर्न क्या हो जाएगा इसका प्राइस, यानी मैक्स जो यूज करेगा वो हर एक एलिमेंट के प्राइस को कंपेयर करेगा और प्राइस के अकॉर्डिंग देखेगा कि मैक्सिमम एलिमेंट कौन सा है, मैक्सिमम ऑब्जेक्ट कौन सा है जो मैक्सिमम प्राइस होल्ड करता है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप देखें तो ये ऑब्जेक्ट ऐसा है जो मैक्सिमम प्राइस होल्ड करता है, तो इसका मतलब मैक्स इसी dictionary को रिटर्न करेगा और जब आप इसे प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर लिखेंगे तो यही हमारा आउटपुट आना चाहिए। एक बार एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। ये देखिए आईडी 1001, नेम जावा, प्राइस 450। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर मैंने बताया था कि आप लैम्डा एक्सप्रेशन भी पास कर सकते हैं। तो अगर आप ये फंक्शन नहीं बनाना चाहते, आप लैम्डा एक्सप्रेशन देना चाहते हैं, तो कैसे देंगे? आप लिखेंगे यहाँ पर लैम्डा, इसके बाद क्या आता है, इसके बाद आर्गुमेंट आता है जो आप फंक्शन के अंदर देना चाहते हैं। हम क्या देना चाहते हैं, डी, तो यहाँ पर मेंशन कर देंगे डी। कोई और वेरिएबल भी हो सकता था। रिटर्न क्या करना चाहते हैं, डी में से प्राइस की के कॉरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू है वो रिटर्न करना चाहते हैं तो हम प्राइस यहाँ पर मेंशन कर देंगे। अगर आपने लेमडा एक्सप्रेशन यूज़ किया है तो अब आप इसे हटा भी सकते हैं, तो इससे भी वो आपको सेम रिजल्ट देगा। एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं एक बार, ये देखिए, राइट। तो इस तरीके से आपने देखा कि मैक्स के अंदर आप यूजर डिफाइंड फंक्शन भी पास कर सकते हैं या कोई लैम्डा एक्सप्रेशन भी दे सकते हैं। तो जब आपकी लिस्ट इस तरीके की हो कि जिस पे इनबिल्ट फंक्शन नहीं लग सकते, तो उस समय आप इसका यूज कर सकते हैं। आई होप ये क्लियर हुआ होगा। चलिए अब क्विज है और चैलेंजेस है, वो Attempt कीजिए और ज़्यादा क्लियर होगा। All the best.